Hello and welcome to Unacademy. क्या हालचाल है आप सभी के? क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं? ओके, तो शुरुआत करते हैं आज के session की। आप जानते हो आज अनअकैडमी इंडिया में UPSC CSE की तैयारी का सबसे बड़ा platform है। अगर आप अनअकैडमी को सब्सक्राइब करते हो तो मेरे साथ साथ इंडिया के टॉप एडुकेटर से पढ़ने का मौका मिलेगा। एसे राइटिंग, निबंध लेखन, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि लास्ट जो मेरा session था जिसमें मैंने आपसे बात किया था philosophical essay को लेके, तो उस दिन एक डिस्कशन हुआ था मात्र ताकि आपकी एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो सके। आज हम कुछ डायमेंशंस ओपन करेंगे UPSC के ही प्रीवियस ईयर एसे के कुछ मैं कुछ एसे लेके आया हूं और जो बेसिकली philosophical essay ही है, तो उनको आज थोड़ा खोलने की कोशिश करेंगे और आपको एक नई इंसाइट देने का आज का मेरा प्रयास रहेगा। जब तक मैं क्लास आगे बढ़ाता हूं, फटाफट इस session को लाइक कर दो और अपने मित्र मंडली में इसको फटाफट शेयर करके आ जाओ। ओके, चलो, तो मेरा नाम है Naveen Tanwar. Eight year of teaching experience है, सिक्स टाइम मेंस इंटरव्यू का एक्सपीरियंस है, मंथली करंट अफेयर मैगजीन का एडिटर हूं, ज्योग्राफी से मास्टर्स किया है और ज्योग्राफी से ही यूजीसी नेट और जेआरएफ दोनों क्वालिफाइड हूं। UPSC CSE के फील्ड में online teaching experience more than three thousand hours है। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है unacademy underscore Naveen Tanwar, आप इसको ज्वाइन कर लेना, unacademy underscore Naveen Tanwar. इसी पे आपको पीडीएफ्स मिलेंगे मेरी क्लासेस के, आने वाली क्लासेस के नोटिफिकेशंस मिलेंगे। और Subscription लेने जा रहे हो, आपको पता है कल रात बारह बजे से पहले जो बच्चा Subscription ले लेगा तैंतालीस परसेंट तक का सेविंग है, फिर उसके बाद प्राइस हाइक हो जाएंगे। तो उससे पहले कोई डाउट है आपका Subscription को लेके तो भी आप उधर टेलीग्राम चैनल पे मैसेज कर सकते हैं, कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। अनअकैडमी ऐप पर, कम्युनिटी पर रेगुलर अपडेट्स के लिए मुझे फॉलो कीजिए। उसके साथ ही साथ ये लो, ये ऑफर है जैसा कि मैंने बताया है, कल रात बारह बजे, बारह अगस्त रात बारह बजे से पहले जो भी बच्चा अनअकैडमी का Subscription ले लेगा उसको तैंतालीस परसेंट तक का डिस्काउंट है। और खास बात यह है कि जो बारह महीने का Subscription है उस पे तीन महीने एक्स्ट्रा, जो अठारह महीने का Subscription है उस पे चार महीने एक्स्ट्रा, जो चौबीस महीने का Subscription है उस पे छह महीने एक्स्ट्रा, और जो छत्तीस महीने का Subscription है उस पे बारह महीने आपको एक्स्ट्रा मिल रहे हैं, मतलब फ्री में है। तो आप ये देखिए, जो बच्चा तीन साल का लेगा उसको चार साल का मिल रहा है, जो दो साल का लेगा उसको ढाई साल का मिल रहा है। तो ये सारे बेनिफिट है। ये कब होगा? जब आप मेरे रेफरल कोड NAVEEN1 को इस्तेमाल करेंगे। ये कोड लगाना जरूरी है बेटा, और मैं हमेशा ही कहता हूं NAVEEN1 सिर्फ एक डिस्काउंट कोड नहीं है, ये यात्रा लंबी है, दो ढाई तीन साल की यात्रा है। आपको एक सपोर्ट सिस्टम चाहिए, आपको एक गाइडेंस चाहिए, जो आपको NAVEEN1 रेफरल कोड लगाने से आप को मेरी तरफ से पूरा समर्थन, गाइडेंस, कहीं भटकोगे नहीं। तो इसके साथ ही ये देखिए यहाँ पे अगर आपने दो साल का आप सपोज करो प्लस कॉम्बो लिया तो छह महीने एक्स्ट्रा है, तो ये 92,000 वाला आपको 82,000 में पड़ेगा के आसपास। ऐसे ही अगर आपने दो साल का आइकॉनिक लिया, वहां भी सिक्स मंथ का एक्स्ट्रा है, एक लाख सत्ताईस हजार सात सौ कुछ वाला एक लाख चौदह हजार नौ सौ कुछ रुपए में आपको पड़ने वाला है। नए नोट्स बिल्कुल तैयार कर दिए अनअकैडमी ने, ये किताबें हैं जो Subscription, जो बच्चा एक साल या उससे ज्यादा का Subscription लेगा उसके घर भेजी जाएगी। आ, सारे टॉपिक कवर है, previous year question, model answer, timeline, mind map, current issues है। आपको ये नोट्स कैसे दिखते हैं, है ना, उसका सैंपल अगर नोट्स चाहिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगा। 12 अगस्त से नए बैच शुरू हो रहे हैं 2023 के लिए बाइलिंगुअल और हिंदी में, तो आप इनको ज्वाइन कर सकते हैं। 24 के लिए भी बाइलिंगुअल और हिंदी 23-24 दोनों साल के लिए है। उसके साथ ही साथ जो बच्चा एक बार के में फीस पे नहीं कर सकता वो ईएमआई अर्थात अनअकैडमी आपको लोन प्रोवाइड करा सकती है। आप लोन लीजिए, मात्र दो घंटे में अप्रूव हो जाएगा। मिनिमम पेपर वर्क है, फ्लेक्सिबल टेन्योर है। आपको Subscription से पहले कोई भी डाउट है, लोन लेना है, कहाँ फोन करे, किसको करे, तो seven eight two five eight six zero two five three इस नंबर पे फोन मिलाना। कंप्यूटर बोलेगा एक दबाओ, दो दबाओ, आपको दो दबाना है। जैसे ही दो दब जाए आप मेरी लोन टीम को बोलना कि नवीन तंवर सर का NAVEEN1 रेफरल कोड ही इस्तेमाल करना है, ये आपकी जिम्मेदारी है। उसके अलावा आपको कोई भी ऑफर के बारे में कुछ भी जानना हो, क्लासेस के बारे में, इस नंबर पे आप जान सकते हैं। और 14 अगस्त सुबह 11 बजे कॉम्बैट का आयोजन होगा। हर हफ्ते फ्री टेस्ट है, ये 4 करोड़ रुपए का स्कॉलरशिप पूल भी है। तो यहाँ पे टॉप 50 बच्चे को 50%, इक्यावन से 250 को 30% और उसके बाद 25% का डिस्काउंट है, है ना। हर हफ्ते इस टेस्ट में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। मुद्दा आया philosophical essay को हम कैसे लिखे, तो फटाफट आप के हालचाल बता दो मुझे, क्या हालचाल है, जल्दी से बताओ की हालचाल है, सुन पा रहे हो मुझे, जल्दी से बताइए। मस्त है, चलो। जैसा कि मैंने आप लोगों को बोला था, अच्छा है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बोला था philosophical essay कैसे लिखे और UPSC आपसे क्या चाहता है, लास्ट क्लास में मैंने आपको यह भी बता दिया था, निबंध विषय पर ही केंद्रित रहना है, अपने विचारों को सुनियोजित रूप से लिखे और संक्षेप में लिखे, प्रभावी और सटीक होना चाहिए। कैसे? लास्ट session में मैंने आपको बता दिया था, हमारे पास there are four step answer writing, मतलब एसे राइटिंग के हमारे पास चार स्टेप है, याद है आप लोगों को? पहला स्टेप था कि हम एसे का जो टॉपिक है उस टॉपिक को समझ पा रहे हैं या नहीं, उस टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग।
अब हमें समझ ही नहीं आया वो टॉपिक कहना क्या चाहता है, तो हम लिखेंगे क्या। पहला मुद्दा है अंडरस्टैंडिंग का। दूसरा, दूसरा स्टेप आता है हमारा उसके डायमेंशंस ओपन करने हैं। कितने डायमेंशंस उस टॉपिक के हो सकते हैं, मतलब उसी एक मुद्दे को कितनी तरीके से हम देख सकते हैं। सेकंड स्टेप है हमारा डायमेंशन ओपन करने का। थर्ड स्टेप मैंने आपको बताया था, हम इलेबोरेट करेंगे और हम इसमें बहुत सारे एग्जाम्पल्स लेके आएंगे उस, उस एसे के टॉपिक से रिलेटेड। तो ये आपको याद हो, मैंने पेन पे आपको एक एसे लिखवाया था, पेन पे, ओके, UPSC पेन पे तो नहीं पूछेगा। तब उसके बाद था हमारा ऑर्गेनाइजेशन, आपका जो व्यूज है, आपके जो विचार है उस पे आएगा। तो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ थॉट्स कह लो, आपके जो विचार है, या आप ऑर्गेनाइजेशन ऑफ योर एसे, आपने लिखा कैसे है। ये फोर्थ स्टेप है। तो शुरुआत कोई भी एसे होगा बेटा, जो भी philosophical essay है उसकी शुरुआत सबसे पहले उस टॉपिक को हम क्या समझ पा रहे हैं। असली मुद्दा तो यही है कि वो टॉपिक मेरे समझ में आया भी या नहीं। ठीक है, ओके, वेल डन। तो पहली बात करेंगे आज हम, अ, 2021 के एसे लेके आया हूं आपके सामने। ये देखिए UPSC 2021 आपके सामने ही कुछ एसे है। ये सेक्शन ए है और ये सेक्शन बी है। ये 8 के 8 एसे मैं ही लिखवाऊंगा, डोंट वरी। 8 philosophical essay है, 8 के 8 philosophical essay के डायमेंशंस मैं इसी क्लास में ओपन करूंगा। उससे मतलब क्या है टॉपिक से वो मैं बताऊंगा, उसमें आप कौन से एग्जांपल्स डाल सकते हो, कैसे इलेबोरेट कर सकते हो, ये मैं आपको बताऊंगा। आपका काम रहेगा सिर्फ, आपका काम रहेगा सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन ऑफ थॉट्स का, क्योंकि एसे राइटिंग बेटा 1.5 से 2 घंटे, 90 मिनट तो UPSC मांगता है। अभी ये ऑनलाइन platform है और इस डिजिटल मार्कर से एक एसे लिखने का मतलब है लगभग 2.5 घंटे की क्लास हो जाएगी। तो वो मैं आपके ऊपर ही छोड़ूंगा क्योंकि उस पर एक ऑनलाइन platform है, टेक्निकल प्रॉब्लम है। लेकिन स्टेप 1, स्टेप 2, स्टेप 3 ये तीनों मैं ही करके दिखाऊंगा आपको। ठीक है, आया समझ में? तो पहला एसे आप ये देख सकते हैं, the process of self discovery has now been technologically outsourced. आत्मसंधान की प्रक्रिया तकनीकी रूप से बाह्य स्रोतों को सौंप दी। मतलब मैं क्या हूं, मेरी सेल्फ डिस्कवरी। अब ये अगर मुझे जानना है तो इसको जानने के लिए मैं अपने बाह्य स्रोतों पर निर्भर हूं, बाह्य स्रोतों पर निर्भर हूं।
जबरदस्त एसे है। एक तो ये वाला एसे डिस्कस करूंगा मैं, दूसरा एसे आपके सामने डिस्कस करूंगा, सत्य ही यथार्थ है और यथार्थ ही सत्य है। The real is rational and rational is real. तो लिख देता हूं पहले मैं, सत्य ही यथार्थ है और यथार्थ ही सत्य। लिखते हैं, चलो, सत्य ही यथार्थ है और यथार्थ ही सत्य। इंग्लिश में लिख देता हूं, इंग्लिश में लिख देता हूं, the real is rational and rational is real. The real is rational और and the rational is real. ये लो, तो समझ में आ गया। तो पहला स्टेप क्या है? स्टेप नंबर वन टू थ्री पे चलेंगे बेटा। स्टेप वन, स्टेप वन क्या है? Understanding of the topic, understanding of the topic. तो आप मुझे ये बताओ, अंडरस्टैंडिंग का मतलब आप ये मुझे बताओ, इस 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 स्टेटमेंट से आप समझे क्या? What is real and what is rational. पहले तो दो शब्दों का मतलब पता होना चाहिए कि रियल से हमारा क्या मतलब है, व्हाट इज रियल, फिर हम पता करेंगे, और रैशनल क्या है। ये दो शब्दों का मतलब पता होना जरूरी है। तो मैं आपसे पूछता हूं, आप सभी बच्चों की उम्र 18 साल से ऊपर के तो आप सभी हो गए ही निश्चिंत, क्योंकि 18 साल का बच्चा 12वीं पास कर लेता है और आप में से 99% बच्चों को मैं ये मान के चल रहा हूं कि 12वीं पास कर चुके हैं। तो जीवन में मैं आपसे पूछना चाहता हूं, रियल से आपका क्या मतलब है? व्हाट इज रियल बताओ। आपसे ही बुलवाऊंगा, आपसे ही लिखवाऊंगा, डोंट वरी, आप ही खोलोगे इस एसे को। बताओ। कहते नहीं सच में, सच में कहते ना सच्ची मुच्ची, वही वाला रियल है बेटा, सच्ची मुच्ची वाला, सच्ची मुच्ची वाला रियल है ये, सच्ची मुच्ची वाला।
भाई जैसे मैं कहूं ये मेरे हाथ में रिमोट है, this is this is real और इमेजिनेशन, बताओ। ये रिमोट जो आपको नजर आ रहा है दिस इज रियल और इमेजिनेशन, बताओ। अरे जवाब दो। रियल। ये ये पेन है, डिजिटल पेन है, ये एक मार्कर मान के चलो, दिस इज रियल और इमेजिनेशन। रियल है naveen tanwar सर, रियल है या इमेजिनेशन है? आप लोग मतलब मैं कोई ख्वाब ख्वाब तो नहीं ना, ख्वाब हो तुम या कोई हकीकत, रियल। ठीक है, आ रहा है बात समझ में? यानी कि रियल से तात्पर्य वो चीज है जो एग्जिस्ट है, जो एग्जिस्ट करती है, दैट इज रियल। ये पेन एग्जिस्ट करता है, ये रियल है, आपके सामने है। ये मार्कर एग्जिस्ट करता है, आपके सामने है। ये बोर्ड एग्जिस्ट करता है, आपके सामने है। इस पे जो लिखा है वो एग्जिस्ट करता है, दैट इज रियल। यानी कि जिसको आप प्रूव कर सकते हो, जो आपके सामने है, घटित हो रहा है। मैं कहूं सपोज करो फॉर एग्जांपल, एक और एग्जांपल लेता हूं, एक और एग्जांपल लेता हूं, एक सेकंड रुको। मैं कहा ये बुक है, मैं कहता हूं ये किताब है, दिस इज रियल. रियल खोलोगे इसमें बहुत कुछ मिलेगा आपको, बहुत कुछ, बहुत कुछ नजर आ रहा है। तो यानी कि रियल वो है जो एग्जिस्ट करता है, जो विद्यमान है, विद्यमान है, जो घटित हो रहा है, जो घटित हो रहा है। ओके, तो ये सारी चीजें, या जिसको हम आ, जिसके होने का प्रमाण है, जिसके होने का प्रमाण है।
That is real. What is rational बताओ, यथार्थ किसको बोलते हो आप? हिंदी में थोड़ा कंफ्यूजिंग है, जैसे रियल, रियल को इंग्लिश में आप आसानी से समझ गए। बेटा देखो क्या क्या द्विधा की स्थिति है, हिंदी माध्यम से है सत्य समझ नहीं आ रहा, रियल लिखा हुआ है तो समझ में आ गया, हिंदी माध्यम से है यथार्थ समझ में नहीं आ रहा, लेकिन रैशनल समझ में आता है। बताओ क्या है यथार्थ, बताओ व्हाट इज यथार्थ, व्हाट इज रैशनल? आपसे ही पूछूंगा। तर्क संगत है, ठीक है, तार्किक है, ओके बहुत बढ़िया, लॉजिकल है जो, वेल डन वेल डन, यानी कि दैट इज रियल, जिसके होने के पीछे का कोई कारण है, जिसके पीछे कोई तर्क है। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको बोला ये पेन क्या है, रियल है, आपने बोला yes sir this pen is real. अब रैशनल बताओ, ऐसे क्या कहता है, द रियल इज रैशनल. अगर ये पेन है तो सिद्ध करो कि ये पेन है। ए लो भाई सिद्ध कर दिया, मैं लिख सक, पेन का काम होता है लिखना, मैंने लिख दिया, ये लो प्रूव्ड है, प्रूव कर दिया। ये रिमोट बोला कि सर रियल है, रिमोट का काम क्या होता है, बटन दबाओ चीजें बदलती है। तर्क दो सर, अरे भाई ये बदल गया, okay, it means real is rational. जो रियल है उसके पीछे का एक लॉजिक है और वो लॉजिक समझ में आ रहा है हमें, वो काम भी कर रहा है। तो जिसके होने के पीछे कारण है और जिसके होने के पीछे लॉजिक है, जिसको एक्सप्लेन किया जा सकता है, दैट कैन बी एक्सप्लेन्ड, जिसको हम एक्सप्लेन, जो एक्सप्लेन किया जा सकता है, दैट इज रैशनल. अब ये तो हमें दो शब्द समझ में आए, अभी तो दो शब्द ही समझ में आए। ऐसे क्या कहता है, जो रियल है वो रैशनल है, यानी कि जो विद्यमान है, जो घटित हो रहा है, जिसके होने का प्रमाण है, उसके पीछे कोई ना कोई कारण है, उसके पीछे कोई तर्क है, उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं।
सेकंड में कहता है जो रैशनल है वो रियल है, यानी कि जिसके पीछे का रीजन है वो रियल हो सकता है, जिसके पीछे लॉजिक है वो रियल है, रियल के पीछे ही लॉजिक है, और जो एक्सप्लेन किया जा सकता है, जो रियल है उसी को ही एक्सप्लेन कर सकते हैं। क्या बात बोल दी सर जी। मुद्दा आया समझ में? फटाफट बताओ, मुद्दा समझ में आया? अभी तो खोलेंगे बेटा, अभी तो ये शब्द समझे हैं। जब मैं इस एसे को खोलूंगा, यकीन मानिए आपका हृदय ऐसा लगेगा जैसे आज बारिश में नहा लिए हो। सच में ज्ञान की बारिश में नहलाने वाला हूं आज मैं आपको। आपको लगेगा नहाए है यार वास्तव में आज। आपका मन संतृप्त होगा आज। वेट, ठीक है, बस एक काम ईमानदारी से करते रहना। ये क्लास रियल है, ये क्लास रैशनल है, इसको लाइक करते रहना और इसको शेयर करते रहना, ठीक है। इसका लाइक और शेयर रुकना नहीं चाहिए भाई आज, ठीक है। इसका मतलब अब ये क्या कहता है सुनो। अब सत्य ही यथार्थ है, यथार्थ ही सत्य है, यानी कि जो चीजें आपके सामने हो रही है। अब इसका दूसरा पक्ष भी देखो बेटा, दूसरा पक्ष भी देखो। इसने बोला जो विद्यमान है, जो घटित होता है, जिसके होने का प्रमाण है, केवल वही सत्य है। फिर हम क्यों बोलते हैं ईश्वर सत्य है? हमें तो कहीं नहीं दिखाई दे रहा, होने का प्रमाण भी नहीं है। आप पूछोगे कि बताओ ईश्वर कहाँ है, कैसे है, दिखाओ मुझे, मैं ईश्वर को देखना चाहता हूं। ऐसे दिखती तो वायु भी नहीं है, दिखती तो वायु भी नहीं है, लेकिन वायु है। ईश्वर दिखता नहीं लेकिन ईश्वर है। यानी कि रियल से मतलब सिर्फ वो चीजें नहीं है जिनको आप अपनी सेंसेस से देख सकते हो। याद रखना, रियल का अर्थ केवल इतना नहीं है जिसको आप सेंस से फील करते हो। इंद्रिय होती है ना, आपकी इंद्रिया है, टच करके देख लिया, आंखों से देख लिया, कानों से सुन लिया, तो रियल सिर्फ उतना नहीं है। एक भी भाई जो चीज दिखाई नहीं दे रही, इसका मतलब ये नहीं है कि वो नहीं है। आपको जापान दिखाई नहीं देता तो जापान नहीं है। बताओ मुझे, आपको जापान दिख रहा है क्या अभी बैठे हुए? लेकिन जापान है। आपको वायु दिखती है क्या? लेकिन वायु है।
तो इसका सेकंड सेगमेंट क्या है? जरूरी नहीं कि जो रियल है, जरूरी नहीं कि जो रियल है वो आपको दिखाई दे आपकी सेंसेस के थ्रू, लेकिन उसके पीछे रैशनल तो है ही है। ईश्वर दिखता नहीं है लेकिन ईश्वर की व्यवस्था हमें नजर आती है। वायु दिखती नहीं है लेकिन जब पेड़ पौधे हिलते हैं, आंधी आती है, तूफान आता है, तो वायु का अनुभव होता है। कहता है जो रियल है वो रैशनल है, उसके पीछे तर्क है, आप उसको प्रमाणित कर सकते हो। जैसे example, real is rational, real is rational, जो दिखता है उसके पीछे के तर्क है, यानी कि जो विद्यमान है, घटित हो रहा है, होने का प्रमाण है, उसके पीछे तर्क है। न्यूटन सेब ऐसे सोया हुआ था, से, सेब आके ऊपर से गिरा, दिखता है रियल है, उसके पीछे का कारण था, उसने प्रूव किया यस ग्रेविटेशनल फोर्स काम करता है। प्लेन उड़ता है, प्लेन उड़ रहा है ना, उड़ता हुआ दिखाई दे रहा है, क्यों उड़ रहा है, उसके पीछे के लॉजिक है। समझ आना शुरू हुआ क्या? कुछ कुछ समझ आना शुरू हुआ, यानी कि जो चीज विद्यमान है, जो घटित हो रही है, जिसका होने पे हमें यह है कि वो हो रही है, चाहे वो दिखाई दे या ना दे, लेकिन उसके पीछे के लॉजिक होते हैं हमेशा। ईश्वर को आप इसलिए मानते हो कि ईश्वर आपको चाहे दिखाई ना दे, लेकिन ईश्वर की न्याय व्यवस्था आपको घटित होते हुए फील होती है, आपको लॉजिक नजर आते हैं, तभी ईश्वर हर सभ्यता के अंदर ईश्वर है। तो जो सिर्फ ये कहता है जब तक दिखाई नहीं देगा तब तक ईश्वर नहीं है, तो इसका मतलब पार्शियली आप, इसका मतलब आप रैशनल और रियल के रिलेशनशिप को समझे ही नहीं है। और UPSC यही चाह रहा है कि क्या आप उतने तार्किक है कि सत्य और यथार्थ के बीच का रिलेशनशिप एस्टेब्लिश कर पा रहे हो। सेकंड वाले पार्ट पे चलना, चलो बेटा अभी समझ रहे हैं, अभी सिर्फ हम समझ रहे हैं। सेकंड वाले पार्ट पे चलो। इसने बोला जो रैशनल है वो रियल है, जिस चीज के पीछे, जिसके होने का कारण, या जब आपके पास लॉजिक है, आपके पास सेंस है, वो रियल हो सकता है। Unacademy, ऑनलाइन एजुकेशन, देखो कितना अच्छा एग्जांपल दे रहा हूं। ऑनलाइन एजुकेशन, डिजिटल एजुकेशन, कभी ना कभी किसी ने तर्क लगाया होगा तभी आज ये वास्तविकता में कन्वर्ट हुई है।
बताओ मुझे, क्या किसी का तर्क लगा था तभी तो आज ये वास्तविकता में कन्वर्ट हुई? यानी कि जब लॉजिक होते हैं तो लॉजिक चीजों को रियल बनाते हैं। थॉमस एल्वा एडिसन ने कभी सोचा था कि बिजली बना सकता हूं, उसके पीछे रैशनल था, उसने उसको वास्तविकता में कन्वर्ट कर दिया। समझ में आ रहा है? जल्दी से बताते चलो, बस बताते चलो। बल्ब बना दिया या नहीं? कैसे बना दिया उसने? तो पहले कोई देखा था क्या बल्ब? पहले से कोई बल्ब विद्यमान था? पहले से कोई बल्ब ऑलरेडी था? पहले से बल्ब होने के उसने कोई जीवाश्म देख लिए थे? कहीं कहीं जीवाश्म मिल गए थे उसको बल्ब के? नहीं मिले थे। उसके पास सिर्फ रैशनल था, एक सेंस थी कि ये वास्तविकता में कन्वर्ट हो सकता है। एक और एग्जांपल दूं, आप आईएएस क्यों बन रहे हो भाई? पूरी दुनिया कह रही है आप आईएएस नहीं बनोगे, सब कहते हैं आप आईएएस नहीं बनोगे, आप हिंदी माध्यम से हो, ठीक है, आप हिंदी माध्यम से हो, आईएएस नहीं बन सकते। मैं क्या कहता हूं? नहीं, मुझे यकीन है मेरे टीचिंग स्टाइल पे, मुझे यकीन है मेरे कंटेंट पे, मुझे यकीन है मेरी मेहनत पे। मैं अपने मेहनत से, अपने यकीन से, अपने कंटेंट से, अपने रैशनल से रियल में कन्वर्ट कर सकता हूं। What I am doing. Technically तो ये होना चाहिए, हिंदी माध्यम से 25 रिजल्ट है तो हिंदी माध्यम को कोलैप्स कर दो, खत्म कर दो, मत पढ़ो। हजार हजार में से 20 रैंक आ रही है तो कहीं की रैंक आ रही है, कहीं पढ़ रहे हो? तो what I am doing, I am just trying to convert my rationale into reality. What you are doing, you you are also trying to convert your rationale into reality. खुलना शुरू हुआ क्या? टॉपिक खुलना शुरू हो रहा है या नहीं? बताओ, टॉपिक खुला या नहीं?
आपको दुनिया कह रही है आप कुछ नहीं कर सकते, आप फिर भी कहते हैं मैं करके दिखाऊंगा। आपके पीछे लॉजिक है, आपको लगता है यार मैं पढ़ने वाला हूं, मैं मेहनत कर रहा हूं, मैं कर सकता हूं। Then rational also can be converted into reality. आपको लगता है कि फला टाइम पे, जैसे सिंधु घाटी सभ्यता को आप खोज रहे हो, आप ऐतिहासिक प्रमाणों को खोज रहे हो, उसके पीछे क्या है? रैशनल। आप बोलते हो वो सरस्वती नदी है विलुप्त हो गई, घग्गर नदी विलुप्त हो गई, तो रियल तो नहीं है। आप किस बेस पे कह रहे हो? आप कह रहे हो रैशनल के बेस पे कि वो रैशनल है और ये वास्तविकता थी और है, थी नदी वहां पे। अब बताओ मुझे, अब बताओ टॉपिक समझ में आना शुरू हुआ है या नहीं? एग्जाम्पल्स मिलने लगे, थॉमस एल्वा एडिसन एग्जाम्पल मिल रहा है। Step one, step one understanding of the topic. Step two हम डायमेंशन ओपन करेंगे। डायमेंशन ओपन, आप इसके सोशल डायमेंशन ओपन करो, आप इसके पॉलिटिकल राजनीति क्षेत्र में आपको ये कहां देखने को मिल रहा है, आपको इकोनॉमी के क्षेत्र में ये कहां देखने को मिल रहा है, आपको ज्योग्राफी में ये कहां देखने को मिल रहा है। तो डायमेंशन ओपन करो। देन ये स्टेप टू है हमारा, this would be step two. Then step third, step third हम अच्छे एग्जाम्पल्स लेके आएंगे, एग्जाम्पल्स लेके आएंगे, हम अच्छा एलैबोरेशन लेके आएंगे। मैंने भी नहीं सोचा था कि मैं कभी ऑनलाइन 2012 के बाद दुनिया जिस तरीके से बदली है, मैं सच में कह रहा हूं 2012 में मुझे ये भी इमेजिनेशन नहीं था, किसी को भी नहीं था, ऑलमोस्ट बहुत सारे आम लोगों को ये नहीं पता था कि आज से 10 साल बाद हम ऑनलाइन पढ़ रहे होंगे, वीडियो कॉलिंग हो रही होगी, ग्रुप ग्रुप कॉलिंग हो रही होगी, किसी को नहीं पता था, लेकिन रैशनल था, रियलिटी बन गया आज। ठीक है।
ठीक है, थोड़ा थोड़ा समझ में आना शुरू हो गया। आप ये बताओ, डेमोक्रेसी कभी रियल थी क्या? बताना जरा। डेमोक्रेसी जो आज ये मॉडल है, लोगों को स्वतंत्रता देंगे, समानता देंगे, फंडामेंटल ड्यूटी देंगे, नो, आपके रैशनल ने इसको रियल बनाया। आज जो दुनिया भर की सरकारें आपको नजर आ रही है, या आपको कहीं मिला है कि डेमोक्रेसी का इतिहास 50 करोड़ साल पुराना है, जंगल में जानवर भी डेमोक्रेसी के साथ रहते थे? नो। आज जो ये सिस्टम है ये रियल बना आपके रैशनल से। आज पूरा जो इकोनॉमिक सिस्टम चल रहा है, मार्केट मैकेनिज्म है, कैपिटलिज्म है, सोशलिज्म है, ऑल रैशनल। यानी कि ये आपको ये ऐसे किस और डायरेक्ट कर रहा है बेटा, ये ऐसे आपको डायरेक्ट कर रहा है इनोवेशन की ओर। नेक्स्ट स्टेप इनोवेशन, नवाचार, क्रिएटिविटी। ये सब पॉसिबल कैसे हो रहा है? अब बताओ मुझे। सोचा था, सोचा था कि सत्य ही यथार्थ है, यथार्थ ही सत्य। पहुंच गए थे स्पिरिचुअलिटी में, पहुंच गए थे धर्म में। नहीं जाना भाई धर्म में, नहीं जाना स्पिरिचुअलिटी में। आपको क्या लगता है UPSC आपसे स्पिरिचुअलिटी की, वो ठीक है आप उसका एक डायमेंशन दे सकते हो, स्पिरिचुअलिटी को, रिलीजन को डिफाइन कर सकते हो एक दो पैराग्राफ में। तो आपको क्या लगता है वो 1200 शब्दों में आपसे स्पिरिचुअलिटी पूछना चाह रहा है? वो 1200 शब्दों में आपसे धर्म पूछना चाह रहा है? ना भाई ना, गलत। इस टॉपिक को आप सिर्फ इतिहास में बांध दोगे ना तो इसका मतलब आपने सिंगल डायमेंशन टच किया है इस टॉपिक का, याद रखना, सिंगल डायमेंशन। अगर सिर्फ इतिहास के हिसाब से इसको एक्सप्लेन करता चला गया, इसका मतलब आपने 125 नंबर का लिखा तो जरूर है, नंबर आएंगे आपके 50 45।
तब भी मैं बोलता हूं आप, आप लोगों के पास भी लॉजिक होना जरूरी है, आप लोगों के पास रीजन होना जरूरी है, आप लोगों के पास एक्सप्लेन, चीजों को एक्सप्लेन करना आना, आपके पास एक्सप्लेनेशन हो, आपके पास सेंसेस हो किसी चीज को होने या प्रूव करने की। तो आप इससे देखो, सत्य जो है वो है। आप इसका मतलब एक और क्या है, एक और मतलब क्या है, देखो बेटा, इसका मतलब सत्य एक है या अनेक, रियल, रियल एक है या अनेक। आगे चलो थोड़ा, बताओ मुझे, रियल एक है या अनेक, बताओ। आपके लॉजिक से, आपके रैशनल से आप हजारों रियलिटी क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। उनके होने के पीछे रैशनल है, कोर में रैशनल है। तो जितने सारे लॉजिक, जितने सारे रैशनल, जितने सारे सेंस किसी चीज को होने के, करने के, उतने सारे सत्य आप नए सत्य, नए रियलिटी को क्रिएट कर सकते हो। और ये रियलिटी है ऑनलाइन एजुकेशन। कल कुछ और होगा, मैंने एक दिन आपको क्लास में याद होगा, हो सकता है आज से 10 साल बाद ऐसा टेक्नोलॉजी आ जाए, मैं हर बच्चे के कमरे में वर्चुअली नजर आ रहा हूं, आपकी दीवार के सामने ऐसे पढ़ता, घूमता घूमता पढ़ता हुआ पढ़ाता हुआ नजर आ रहा हूं। वो एक और रियलिटी होगी, उसके पीछे रैशनल होगा, ठीक है। अब, अब एक चीज बताओ, जब गांधी जी कह रहे हैं राम राज्य है, जब गांधी जी कहते हैं, सुन लो बेटा, पॉलिटी में भी आने दो मुझे, क्यों रोक रहे हो आप मुझे, सुनो। गांधी जी कहते हैं राम राज्य की स्थापना, वो रियल की बात कर रहे हैं या रैशनल की बात कर रहे हैं, बता दो मुझे। He is talking about reality और रैशनल? रैशनल वो कहते हैं कि हम ऐसा राज्य स्थापित कर सकते हैं अगर हम चाहे तो।
और अगर UPSC लिख देता है सत्य को खोजा जाता है, होता नहीं है। भाई अगर UPSC इस वाले एसे को हटा दे और उसके पीछे लिख दे सत्य होता नहीं है, सत्य को खोजा जाता है। नेक्स्ट लेवल का सुनो बेटा, नेक्स्ट लेवल सुनो। अगर UPSC लिखता है सत्य होता नहीं है, सत्य को खोजा जाता है या सत्य को खोजा जाता है, तो वो भी क्या पूछ रहा है? The rational. ठीक है, अभी कुछ भी हो सकता है बेटा। अगर वो कहता है ईश्वर सत्य है, देखो अगर बात करते हैं ईश्वर सत्य है, ईश्वर सत्य है, इट मींस आई होप कि ये चीजें आपको समझ में आ रही है, सोचने समझने का। बस आप मुझे ये बताओ, अभी सोच पा रहे हो ना आप बेटा, सोच पा रहे हो? सेम चीज आप पॉलिटिकल सिस्टम, मैंने आपको एग्जाम्पल दिया, लोकतंत्र का एग्जाम्पल दिया, राम राज्य का एग्जाम्पल दिया, आप पूंजीवाद की बात कर सकते हो, उधर समाजवाद की बात कर सकते हो, ओके, साइंस की बात कर सकते हो, आप सभ्यता की बात कर सकते हो, आ, आप विज्ञान में हमने थॉमस एल्वा एडिसन को देखा, डिजिटल टेक्नोलॉजी देखी, कितने सारे एग्जाम्पल ले, लिखते जाना, आपको लगेगा ग्यारह सौ शब्द, ग्यारह हजार शब्द लिख दोगे आप। डन। आगे चले चले तो step one understanding of the topic हो गया। स्टेप टू हमने इसके सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, ज्योग्राफिकल और साइंटिफिक डायमेंशंस ओपन कर लिए, हमने बहुत सारे एग्जाम्पल्स निकाल लिए। अब बस सिर्फ हमें लिखना है। कंक्लूजन में क्या डालेंगे? को एग्जिस्टेड है। एक बच्चे ने बोला कि दोनों को एग्जिस्टेड है, ओके, और सत्य को स्थापित करने में रैशनल काम आते हैं।
अगला एक और ऐसे दिखाता हूं मैं आपको, एक और ऐसे दिखाता हूं। एक ऐसे तो क्लियर हो गया, ओके। एक और ऐसे देखते हैं अभी हम, ये वाला, the process of self discovery has now been technologically outsourced. कि हम क्या है, मैं क्या हूं, सेल्फ डिस्कवरी होता क्या है, खुद को जानना। आप बोलोगे सर खुद को कैसे जानूं, मैं तो जानता हूं। तो process of self discovery now has been technologically outsourced, स्वयं के जानने की खोज बाह्य स्रोतों पर निर्भर हो गई। तो पहले तो मुझे ये समझ में आना पड़ेगा कि सेल्फ डिस्कवरी होती क्या है, व्हाट इज सेल्फ डिस्कवरी। और फिर मैं देखूंगा आउटसोर्स कैसे हो रही है, बाह्य स्रोत मेरी सेल्फ डिस्कवरी में मुझे कैसे हेल्प कर रहे हैं। ये मुझे हेल्प करते हैं सेल्फ डिस्कवरी मतलब मुझे जानने में। तो सीधा का मतलब ये है बाह्य स्रोत आपको खुद को जानने में कैसे हेल्प कर रहे हैं, या बाह्य स्रोतों के जरिए आप खुद को कैसे जानते हो। खोले इसको, इसको भी खोलना शुरू कर दे, बताओ। लेट्स, ऐसे नहीं खुल रहा, आपके लॉजिक खुल रहे हैं बेटा। क्या है ऐसे? प्रोसेस ऑफ सेल्फ डिस्कवरी। ये इसको हमने सेल्फ डिस्कवरी को क्या करा, टेक्निकली, टेक्निकली है टेक्नोलॉजिकली, टेक्नोलॉजिकली आउटसोर्स्ड। आपको क्या लगता है UPSC आपसे क्या चाहता है? UPSC को एक प्रबुद्ध सिविल सर्वेंट चाहिए, शानदार जबरदस्त पर्सनैलिटी चाहिए उसको। वो चाहता है कि जब आपके हाथ में देश की बागडोर आए तो वर्तमान समय में ट्रांजिशन फेज से चल रहा है सारी दुनिया भर की व्यवस्थाएं, तो ऐसे में ऐसे कुछ इंटेलिजेंट, ऐसे प्रबुद्ध, ऐसे, ऐसे लॉजिकली स्ट्रांग पर्सनैलिटीज चाहिए जो सोसाइटी को, सिस्टम को, लोगों को डायरेक्ट कर सके, उनको प्रोटेक्ट कर सके, उनको हेल्प कर सके। ऐसे लोगों की तलाश है। और मैंने बोला था ऐसे राइटिंग आपका पर्सनैलिटी टेस्ट है कि आप कितना देख पा रहे हो, कितना सोच पा रहे हो, बियॉन्ड द लाइन कहां हो आप।
तो सेल्फ डिस्कवरी में क्या आता है, आपके अंदर क्या है, आप ये बताओ। मैं कहूं आपका सेल्फ डिस्कवरी, सेल्फ डिस्कवरी में क्या खोजोगे आप? क्या खोजता है आपके अंदर, क्या छुपा है? आपके इमोशंस छुपे हैं, छुपे हैं या नहीं बताओ। सेल्फ डिस्कवरी आदमी खुद को जानने में क्या जानेगा, मेरे अंदर इमोशन है, अब मैं अंदर घुस के अपनी नली लगा के फेफड़े तो नहीं देखूंगा, या मैं अपने स्टमक को तो नहीं देखना चाह रहा भाई कहाँ है स्टमक, भाई साहब क्या कर रहे हो ना, ठीक है। सेल्फ डिस्कवरी में आप अपने इमोशंस को डिस्कवर करते हो। सेल्फ डिस्कवरी में आप अपने इंटेलिजेंस को डिस्कवर करते हो, अपनी बुद्धि को, अपने इंटेलिजेंस को। सेल्फ डिस्कवरी में आप अपनी इच्छाओं को, डिजायर्स को डिस्कवर करते हो, मुझे क्या चाहिए, है ना। आप इच्छाओं को, ठीक है, प्राथमिकताओं को डिस्कवर करते हो। सेल्फ डिस्कवरी में आप अपनी नैतिकता को डिस्कवर करते हो। सेल्फ डिस्कवरी में आप अपने मूल्यों को डिस्कवर करते हो। बताऊंगा सब। कोई बहुत ज्यादा हेल्थ कॉन्शियस है तो सेल्फ डिस्कवरी में आप अपने स्वास्थ्य तंत्र को, अपने स्वास्थ्य तंत्र को डिस्कवर करते हो। ये UPSC है ना जिसकी आप तैयारी कर रहे हो, सेल्फ डिस्कवरी है, क्योंकि आपको लगता है आपके अंदर के इमोशंस, आपकी जो इच्छाएं हैं, आपको लगता है मेरी UPSC के साथ ही। देश में 130 करोड़ से ज्यादा आबादी है, सबके मन में ख्याल नहीं आता, 20-30 लाख लोगों के मन में क्यों आ रहा है? ये आपका सेल्फ डिस्कवरी है। सेल्फ डिस्कवरी, सेल्फ डिस्क आओ, अरे बेटा अभी बोलने दो मुझे, मुझे बोलने दो। सेल्फ डिस्कवरी, यहां पे एक और लिख देता हूं, चलो। सेल्फ डिस्कवरी का दूसरा डायमेंशन, सेल्फ डिस्कवरी का दूसरा डायमेंशन, किसको खोज रहे हो आप? खुद में क्या खोज रहे हो आप? अपनी भौतिक जरूरतों को खोज रहे हो, भौतिक जरूरतें।
भौतिक जरूरतें, रोटी, क्या खाऊं क्या पीऊं, पिज्जा बर्गर, है ना, मोहितो, ये वो, दाल बाटी चूरमा, लिखी चोटा, लिखी चोखा, है ना, सॉरी लिखी लिट्टी, लिट्टी चोखा, हाँ सॉरी। तो भौतिक जरूरतें, तो आदमी अपनी भौतिक जरूरतें, रोटी कपड़ा मकान सेक्स, इसको सेल्फ डिस्कवर करता है। मुझे क्या चाहिए, कैसा मकान चाहिए, कैसी गाड़ी चाहिए, कैसा खाना चाहिए, कैसा कपड़ा चाहिए। आप खोज रहे हो अपनी भौतिक जरूरतों को, आप खोज रहे हो अपनी सुरक्षात्मक जरूरतों को, सुरक्षात्मक जरूरतें। आईएएस क्या है? एक रोजगार जब आदमी खोजता, कहता है ना मैं रोजगार ढूंढना चाहता हूं, वो अपनी लाइफ को सिक्योर करना चाहता है। तो हम जब अपने रोजगारों को ढूंढते हैं तो हम अपनी सुरक्षा की जरूरतों को दिमाग में रखते हैं। ऐसा रोजगार चाहिए, बीएमडब्ल्यू कार चाहिए, बड़ा बंगला चाहिए, दस नौकर चाहिए, सब साफ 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 बोले, ठीक है। तो इसके अंदर आपका स्वास्थ्य आ जाएगा। स्वास्थ्य आपकी सुरक्षा जरूरत है, स्वास्थ्य आपकी सुरक्षा जरूरत है बेटा, स्वास्थ्य आपकी सुरक्षा जरूरत है, रोजगार आपकी सुरक्षा जरूरत है। फिर फिर आप खोजते हो self discovery of love, discovery of love, discovery of love and relationship. किसमें? आपके परिवार के लोग, है ना, आप, आपका परिवार, आपके मित्र, आपका जीवन साथी, boyfriend, girlfriend, love and relationship की सेल्फ डिस्कवरी है, ठीक है। This is love and relationship. Self discovery, self discovery of esteem. Esteem क्या? आपको चाहिए रेस्पेक्ट, आपको चाहिए स्टेटस।
आपको चाहिए रिकॉग्निशन समाज में, है ना, रिकॉग्निशन। तो self discovery of esteem and self discovery of self actualization, self actualization कि अंततः आप वो काम करना चाहते हो, आप अपना बेस्ट करना चाहते हो, जो भी करना चाहते हो। तो कहता है कि जो ये सेल्फ डिस्कवरी है, ये सब की सब आपका आपका इमोशन, आपका इंटेलिजेंस, आपकी प्रायोरिटी, आपके एथिक्स, आपके वैल्यूज, आपका हेल्थ सिस्टम, है ना, आपकी physical needs, security needs, love, relationship, esteem, self actualization, these all are your self discovery. कुछ इसमें भौतिक है तो कुछ इमोशनल पार्ट है। तो अपने अंदर आप ये सब झांक रहे हो। ये पहला पार्ट हुआ एस्से का, पहला पार्ट कौन सा? आत्मसंधान की प्रक्रिया। तो पहले मैं ये तो जान लूं मेरे अंदर क्या छुपा है। अब सेकंड पार्ट पे चलेंगे हम, टेक्नोलॉजिकली आउटसोर्स कैसे कर रहे हैं, मतलब इसको मैं कैसे बाहर कैसे देख रहा हूं मैं इस, इन सारी चीजों को बाहर कैसे। इमोशन, फिल्म आती है, दंगल मूवी आती है, दंगल मूवी आती है, पंगा मूवी आती है, चकदे मूवी आती है, क्यों रोने लगते हो? सरबजीत मूवी आती है, पिंजर मूवी आती है, क्यों रोते हो आप? क्यों आपके अंदर जोश भर आता है? क्यों आप इमोशंस रोने लगते हो? आउटसोर्स, वो मूवी आपको, वो मूवी आपके इमोशंस को अराउज करती है। वो किताब पढ़ के रोना आ जाता है, किसी की स्टोरी सुन के रोना आ जाता है, किसी को सुन के मोटिवेट हो जाते हो, आपके इमोशंस को अराउज कर रहा है वो। क्यों सुनते हो संदीप माहेश्वरी को? क्यों सुन रहे हो आप? मुझे बताओ, संदीप माहेश्वरी को क्यों सुन रहे हो आप? क्या लॉजिक है संदीप माहेश्वरी को सुनने का? आपको रोजना लबासना वाला स्टेटस क्यों लगाना है बताओ? मोटिवेशन, समझे? आउटसोर्स हो गया, आउटसोर्स।
समझ में आ रही है चीजें? समझ में आ रही है ना? पहले एक बार लाइक करो, है ना, मजा आ रहा है ना session को पढ़ने में, मजा आ रहा है तो लाइक करो। मुझे नहीं पता कि ऐसा डिस्कशन पहले हुआ ऑनलाइन या नहीं, I don't know कि जो चीजें मैं बता रहा हूं अब से पहले किसी ने बताई है या नहीं, मैंने किसी को नहीं देखा। ये मेरे लॉजिक है, ये मेरी सोच है, ये मेरा तरीका है चीजों को एक्सप्लेन करने का। ठीक है, बहुत बढ़िया। ओके, तो समझ में आ गया, movies, novels, books, intelligence, intelligence, artificial intelligence. आपको मार्केट में इन दिनों बहुत सारे कोचिंग सेंटर वाले अपनी टेस्ट सीरीज जब बेचेंगे तो बोलेंगे our test series based on artificial intelligence. आपके इंटेलिजेंस को निकाल के लेके आने में, आपके वीक पॉइंट को निकालने में, आप कहाँ, भाई एआई बेस्ड टेस्ट सीरीज का मतलब क्या है, वो आपको क्वेश्चन देंगे और हर क्वेश्चन में आपका वो परफॉर्मेंस एनालिसिस करके देंगे कि आप सोसाइटी वाले क्वेश्चन में वीक चल रहे हो, आप साइंस टेक्नोलॉजी में इस वाले पार्ट में वीक चल रहे हो, आप सीसेट का पेपर लगा रहे हो तो वो बता देंगे मैथ्स के दस टॉपिक में से तीन टॉपिक में आप वीक चल रहे हो, आपका परफॉर्मेंस ग्राफ ये कहता है। तो आपके इंटेलिजेंस को, self discovery of your intelligence has been outsourced हो रहा है। ठीक है, बहुत बढ़िया। भाई आप एआई बेस्ड टेस्ट सीरीज क्यों खरीद रहे हो? अभी मार्केट में सबसे ज्यादा प्रचलन में है एआई वाली, अनअकैडमी की टेस्ट सीरीज भी एआई बेस्ड है। हम क्या देते हैं आपको, आपका डिटेल्ड परफॉर्मेंस एनालिसिस, कहाँ वीक हो कहाँ स्ट्रोंग है, आपके पास पूरा चिट्ठा आ जाता है। टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करने का रीजन ही क्या है, आप अपनी इंटेलिजेंस को आइडेंटिफाई करना चाहते हो। मैं कहा क्यों लगाते हो टेस्ट सीरीज, क्या रीजन है टेस्ट सीरीज को लगाने का? सेल्फ डिस्कवरी, लेकिन आउटसोर्स हो गई।
डन। नेक्स्ट कहता है अपनी इच्छाओं और प्राथमिकताओं को भी आपने, अभी ये जो जितना डिजिटल वाला चल रहा है ना, ई कॉमर्स चल रहा है बेटा, टोटल ई कॉमर्स, आपको क्या पसंद है, कैसा कपड़ा, कैसा डिजाइन, कैसे आप आर्टिकल, कैसे खिलौने देख रहे हो, कैसे वस्त्र देख रहे हो, कैसे गैजेट्स देख रहे हो, टेक्नोलॉजी आपको हेल्प कर रही है। आपने बहुत सारी ऐप्स देखी होगी, उसमें जो फिल्टर लगते हैं, ऐप्स देखिए ना, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, फिल्टर लेके देखिए क्या, फिल्टर लगा के मेरे को इतने रुपए तक का ही चाहिए, है ना, मुझे सौ रुपये से पाँच सौ रुपये तक का गिफ्ट चाहिए, और कैटेगरी डाल दोगे कि बच्चे के लिए चाहिए, लड़के के लिए चाहिए, गर्लफ्रेंड के लिए चाहिए, बॉयफ्रेंड के लिए चाहिए, पापा के लिए चाहिए, मम्मी के लिए चाहिए, फिल्टर लगा दिया आपने, आउटसोर्स, वो वो सारा काम करके लाके वो देगा आपको टेक्नोलॉजी। चीजें हिट हो रही है ना बेटा। मेरा उद्देश्य नहीं है बेटा कि मैं ये सारे टॉपिक ना, ये सारे टॉपिक में आपको इसमें आत्मसंधान की प्रक्रिया बाह्य स्रोतों पे चली गई, अब मैं इसमें आपको ले जाऊं गौतम बुद्ध, महावीर स्वामी, आपको लगता है उनका एग्जाम्पल डाल देना, ओके, उनके एग्जाम्पल डाल देना, डाल देना, लेकिन कोई बच्चा सोच रहा है ये सिर्फ फिलॉसफी है, अगर फिलॉसफी ऑप्शनल वाला बच्चा सोचता है कि ये फिलॉसफी से टैकल हो जाएगा, भूल जाओ भाई। हिस्ट्री ऑप्शनल वाला सोचता है कि मैं तो सिर्फ हिस्ट्री हिस्ट्री, UPSC ऐसा चाहता ही नहीं भाई, नो, वो चाहता है कि आप इन चीजों को रियल लाइफ से कनेक्ट करने की क्षमता हो आपके पास, इसलिए है ये टॉपिक। वो जब आपका ऐसे इतने सारे डायमेंशन में और इस तरीके से पढ़ेगा, उसको लगेगा यार ये बच्चा जान रहा है चीजों को। नेक्स्ट चलो, नैतिकता। इन दिनों जितना टेक्नोलॉजी है, क्या करना है, कैसे करना है, कौन सी ऐप, कौन सी नहीं ऐप, उनमें कौन कौन से फिल्टर, वो सब क्या है, टेक्नोलॉजिकली आउटसोर्स्ड। आप अपने वैल्यू सिस्टम को टेक्नोलॉजिकली आप उसको आइडेंटिफाई कर रहे हो।
आप अपने हेल्थ सिस्टम, ये आपको क्या लगता है वो जो स्मार्ट वॉच बिक्री है, स्मार्ट वॉच, आपका हार्ट बीट पता चल जाएगा, आप कितने घंटे डीप स्लीप लिया आपने, है ना, कितने घंटे गहरी नींद, कितने स्टेप्स लिए, कितना कैलोरी बर्न किया। क्यों जानना है आपको? सेल्फ डिस्कवरी। आउटसोर्स किसको कर दिया? स्मार्ट वॉच को। वो बताएगी आपको आप कौन हो। मतलब पॉइंट पे हिट कर रहे हो या आप नहीं, बताओ मुझे, पॉइंट जाके हिट कर रहा है या नहीं? और जैसा UPSC का पैटर्न है, मुझे लगता है अभी आने वाले सालों में वो एक दो साल ऐसे क्वेश्चन और पूछेगा। वो चाहता है कि आपका थॉट प्रोसेस इस लेवल पे जाके डेवलप हो। और मैं भी चाहता हूं कि वो ऐसे ही ऐसे पूछे। सच में मुझे अच्छा लगता है कि UPSC ये वाले ऐसे पूछेगा, आप इन पे सोचोगे, आप इस पे समझोगे ये एग्जाम, क्योंकि जो थोड़ा अजीब से टाइप के होंगे ना, रत्तू टोटे टाइप के, रट्टू रट्टू तोता होता है ना, रट लेंगे, ये भी रट लेंगे, वो भी रट लेंगे, यहां आके फेल हो जाएंगे वो। वो टॉर्च मार मार के देखेगा, अरे भाई ये क्या होगा, इसमें क्या लिखूंगा, ये तो जीएस में पढ़ा ही नहीं। तो स्टेप वन क्या हुआ? स्टेप वन आप मुझे बताओ, स्टेप वन हम इस टॉपिक को अंडरस्टैंड कर गए, समझ में आ गया टॉपिक क्या पूछना चाहता है? यस, बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड कर गए सर हम। सेकंड, क्या हम इसके डायमेंशंस को ओपन कर पाए? स्टेप टू, क्या हम इसके डायमेंशन को ओपन कर पाए? यस सर, हम अपने इमोशन को, इंटेलिजेंस को, इच्छाओं को, नैतिकता, मूल्य, स्वास्थ्य, है ना, परिवार, लव, एस्टीम, है ना, self actualization, safety need, physical need. Yes sir, हमने जितने डायमेंशन हो सकते थे कोशिश की, इससे भी ज्यादा हो सकते हैं। थर्ड, हमने एग्जाम्पल्स निकाल के लाए क्या हम? स्टेप थर्ड, एग्जाम्पल निकल के लाए हम यहाँ पे, इमोशंस, मूवी, उपन्यास, cinema, intelligence, artificial intelligence based test series.
कर पा रहे हैं, मतलब इस काम को हम कर पा रहे हैं, ठीक है। वो स्मार्ट वॉच के मैंने आपको एग्जाम्पल दिए, इसका मतलब हमने एग्जाम्पल्स भी निकाल लिए। थर्ड लेवल तक हमें कोई दिक्कत नहीं है, तीसरे लेवल अभी तो स्टेप फोर की बात ही नहीं कर रहा ना बेटा मैं, अभी तो मैं स्टेप फोर की बात ही नहीं कर रहा। पहले तो आज आज की क्लास और जो कल की क्लास होगी वो, कल की क्लास में भी हम step one, step two, step three इन्हीं को एक बार करना है। लिखेंगे बाद में, लिखने का काम प्रैक्टिस का काम है, वो बाद में, ये भी लेकिन प्रैक्टिस है। एक बार अपने दिमाग को दौड़ाना शुरू करो आप। स्टेप फोर पे भी आएंगे, डोंट वरी, स्टेप फोर पे भी आएंगे, पहले स्टेप तीन तक तो जाए, ठीक है। एक बच्चा जिद पकड़े हुआ है, है ना, एक बच्चा जिद पे अड़ा हुआ है, कर लिखेंगे कैसे। जैसे उसको ये तीनों चीजें समझ में आ गई, ये भी समझ में आ गया उसको, ये पहले से ही एनलाइटेंड था, यहां तक भी उसको सब कुछ पता था, वो इसी पे ही आके उसकी गड्डी यहां पे आके अटक गई, मतलब उसकी सारी सेल्फ डिस्कवरी स्टेप नंबर फोर पे आके अटक गई। उसको लगता है ये नहीं खोजूंगा तो मैं कुछ खोज ही नहीं पाऊंगा, ठीक है। बच्चे कह रहे सर आज रक्षाबंधन है। हाँ, तो मैं चाहता हूं कि आप सब इस लायक बने कि अपनी रक्षा स्वयं कर पाए, है ना। ये जीवन कंपटीशन का दौर है, ये जीवन, ये जिस दौर में आप जी रहे हो बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव एज है, और इस इस सब में आप सब इस लायक बनो ज्ञान से, नॉलेज से, लॉजिक से, मेहनत से, कि इस जीवन को सुरक्षित जी सको। तो ये रक्षाबंधन पे मैं आप सभी लोगों को मेरी जो दुआएं हैं और मेरी विशेष है कि आप अपने आप को सुरक्षित रख पाओ इस दौड़ में। सुरक्षित मतलब भटक ना जाओ, आप अपने आप को आइडेंटिफाई कर पाओ, आप जो चाहते हैं वो अचीव कर पाओ, ठीक है। तो आप अपनी रक्षा के लायक बन जाओ, तो मैं आपको ये आशीर्वाद देता हूं इस रक्षाबंधन पे।
क्योंकि जब आप खुद की रक्षा करोगे तब दूसरे को प्रोटेक्ट कर पाओगे, है ना। खुद ही प्रोटेक्टेड नहीं हो दूसरे की तो क्या प्रोटेक्शन करोगे आप भाई? सेल्फ प्रोटेक्शन ही नहीं हो रहा, बाकी का क्या करेंगे? इस समाज को ज़रूरत है आपकी, देश को ज़रूरत है, मेरी भी है, लेकिन जो मेरी ड्यूटी है मैं उसको परफॉर्म कर रहा हूं और बहुत ईमानदारी से और बहुत अच्छे से कर रहा हूं। तो मैं चाहता हूं आप भी लेकिन उस उस दौर में आ जाए जब आप अपनी ड्यूटीज को जिस फॉर्म में प्ले करना चाहते हो या परफॉर्म करना चाहते हो आप करो। ओके, तो ये वाला एसे भी कर लिया हमने, ये वाला एसे भी हो गया हमारा आत्मसंधान वाला, ये वाला भी हो गया। कल ये वाला करेंगे। आपकी मेरे बारे में धारणा आपकी सोच दर्शाती है, आपके प्रति मेरी प्रतिक्रिया मेरा संस्कार है। फिर है इच्छा रहित होने का दर्शन काल्पनिक आदर्श है जबकि भौतिकता माया, ये वाला होगा। और पालना झुलाने वाले हाथों में संसार की बागडोर होती है, ये देखेंगे। शोध क्या है, ज्ञान के साथ एक अजनबी मुलाकात, इससे क्या मतलब है, ये देखेंगे। इतिहास स्वयं को दोहराता है, पहली बार एक त्रासदी के रूप में, दूसरी बार एक प्रहसन के रूप में, इस पे भी डिस्कस करेंगे। सर्वोत्तम कार्य प्रणालियों से बेहतर कार्य प्रणालियां भी होती है, इस पे भी हम डिस्कस करेंगे। सबको खोल के रखेंगे एक बार तो जितने पिछले दो तीन साल में जितने भी हमारे ऐसे आए हैं ना फिलोसफिकल, सबको step number one, step number two, step number three पे लेके आएंगे, फिर लिखना शुरू करेंगे, स्टेप फोर पे तब आएंगे। तो अभी हमारी क्लास होगी, क्लास होगी पांच बजे हमारी क्लास है बेटा, अनअकैडमी ऐप पे इंग्लिश कंपलसरी की क्लास है, ठीक है। तो आप ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास है, जिस भी बच्चे को इंग्लिश कंपलसरी में प्रॉब्लम है ये क्लासेस देखना मैंडेटरी है भाई। मैं अपनी तरफ से देखो जो मेरा रैशनल है, याद रखना बेटा, जो मेरा रैशनल है मैं उसको रियल में कन्वर्ट करूंगा, है ना, ये मैं अपनी तरफ से हर प्रयास करूंगा। आप भी कोशिश करो कि जो आपका रैशनल है, ये जो आपका ड्रीम है, आप अपने ड्रीम को रियलिटी में कन्वर्ट कर पाओ। तो मेरा भी सतत और निरंतर प्रयास है, आप भी निरंतर प्रयास करें। पांच बजे मिलते हैं अनअकैडमी ऐप पर। उसके साथ ही ज्योग्राफी ऑप्शनल जिस भी बच्चे का है वो या लेना चाहता है, अनअकैडमी को NAVEEN1 रेफरल कोड के साथ मेरा ऑप्शनल का कोर्स परचेज कर सकते हैं। और मैं हमेशा ही कहता हूं ये सिर्फ एक कोड नहीं है, डिस्काउंट तो बेटा सारे कोड को लगाने से मिलेगा, सब इक्वल है।
इस कोड के साथ साथ आपको एक सपोर्ट सिस्टम, एक गाइडेंस मिलेगी, एक मेंटरशिप मिलेगी, तो वो आप इस कोड को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। 19 जुलाई से शुरू हो गया और जिसने ऑप्शनल डिसाइड नहीं किया, मैं कहता हूं ज्योग्राफी लो और भूल जाओ बाजार में जितनी भी भ्रांति चल रही है कि रिजल्ट नहीं आता, ये नहीं आता। हिंदी माध्यम के 20-25 रिजल्ट है, ऐसा कोई भी ऑप्शनल नहीं है कि अपने ऑप्शनल से उसने 100 रिजल्ट दे दिए हिंदी माध्यम में या उसने 500 रिजल्ट दे दिए, ऐसा कोई भी नहीं है। सब इक्वल उस पर, सब मेहनत कर रहे हैं। मेरे साथ आके जुड़ो और मैं आपको एक परिवर्तन और एक नए रिजल्ट दे के दिखाऊंगा। आप बस आपने एक ही काम करना है, ऑप्शनल लेने की आपने हिम्मत जुटानी है। उसके साथ ही साथ यहाँ पे देखो ज्योग्राफी ऑप्शनल और एथिक्स, ये दोनों प्लस कोर्स अवेलेबल है अनअकैडमी पे, आप ज्वाइन कर सकते हैं। आर्ट ऑफ आंसर राइटिंग और इंग्लिश कंपलसरी, इंग्लिश कंपलसरी की क्लास चलती है हमारी थर्सडे से सैटरडे के बीच में। इस क्लास को आप ज्वाइन कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है। जिसको भी Subscription लेना है रेफरल कोड NAVEEN1 के साथ अनअकैडमी को सब्सक्राइब कर सकता है। ये फ्री क्लासेस है, डिजास्टर मैनेजमेंट, एसे राइटिंग, नैतिकता की अदालत बिल्कुल फ्री है। आप ऐप डाउनलोड करो, सीधा अनअकैडमी लर्नर ऐप डाउनलोड करो, फ्री में देखो इनको। और अनअकैडमी को क्यों ज्वाइन करना है यार, पहली बात तो मुझे बोलने में कोई शक नहीं है, आज अनअकैडमी के पास इंडिया के बेस्ट एडुकेटर है। आपको समझ में आता है, आप बहुत सारे platform पे पढ़ते हो, लेकिन अनअकैडमी की जो क्वालिटी है अनमैच्ड है अभी। ओके, उसके साथ बहुत सारे एडुकेटर्स है, सब्जेक्ट में एक्सपर्टाइज है अपने, एक से समझ नहीं आ रहा दूसरे से पढ़ लो, दूसरे से नहीं आ रहा तीसरे से पढ़ लो। फ्लेक्सिबिलिटी है अपने ऑप्शनल को चेंज करने की, अनलिमिटेड लाइव और रिकॉर्डेड दोनों क्लासेस देख सकते हैं। मतलब जो जॉब में है उनके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, वो रात को या किसी भी टाइम रिकॉर्डेड क्लासेस को देख सकते हैं। डाउट सॉल्विंग session है, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस है, लाइव मेंटरशिप है, प्रिंटेड आपको नोट्स मिलेंगे। और साल 2020 में रिजल्ट देखो अनअकैडमी के 170 से ज़्यादा और 21 में 178 से ज़्यादा रिजल्ट थे। रैंक 3, 4, 5 सब अनअकैडमी के ही लर्नर है। उसके साथ ही साथ ये डाउट दरबार है, आज 11 अगस्त है, शाम 5 बजे आप पॉलिटी आईआर करंट अफेयर पे जो भी डाउट हो इसको स्कैन करके फ्री ऑफ कॉस्ट इस डाउट session को ज्वाइन कर सकते हो। उसके साथ ही आज का session समाप्त करते हैं। मैं आपसे मिलूंगा 5 बजे इंग्लिश कंपलसरी की क्लास में। तब तक अपना ख्याल रखना, इस session को देख लेना, एक बार के में समझना है दूसरी बार में देखना, लाइक और शेयर जरूर करना। Bye bye, take care.